नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में Realme 7i versus Samsung Galaxy A21s का full depth comparison करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे smartphone की जानकारी भी आपको वीडियो के last में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों phone के dimension की दोनों phone की length की बात करें तो Realme 7i में 6.46 inch जबकी A21s में 6.44 inch की length मिलती है जो की same जैसी ही है width की बात करें तो Realme 7i में 2.97 inch जबकी A21s में 2.96 inch की width मिलती है जो की same जैसी ही है बात करें थिकनेस की तो Realme 7i में 0.33 inch जबकी A21s में 0.35 inch की थिकनेस मिलती है जो की Realme 7i से ज्यादा है अब बात करते है weight की तो Realme 7i में 188 grams जबकी A21s में 192 grams का weight देखने को मिलता है जो की same जैसा ही है तो चलिए अब हम display को compare करते है डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Realme 7i में IPS LCD जबकी A21s में ATFT LCD की डिस्प्ले मिलती है aspect ratio दोनों phone में same ही 20 ratio 9 मिलता है बात करें display size की तो दोनों phone में same ही 6.5 inches मिलती है display resolution दोनों phone में same ही 720 by 1600 मिलता है screen to body ratio Realme 7i में 82.33 प्रतिशत जबकी A21s में 82.75 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI density की तो दोनों phone में same ही 270 pixel प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं display के अन्य features यानि विशेशताएं की जो की mobile phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा features camera की दोस्तों सबसे पहले बात करें man camera की तो Realme 7i में 4 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखिर में mono camera देखने को मिलता है और A21s की बात करें तो इसमें भी हमें 4 camera देखने को मिलता है जिसमें की wide angle primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है बात करें वीडियो कैमरा की तो Realme 7E में आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और A21S की बात करें तो उसमें 9 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें environmental camera यानि की selfie camera की तो Realme 7E में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 8 different features मिलते हैं और A21S में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 6 different features मिलते हैं अईए अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो Realme 7i में Adreno 610 जबकी A21S में Mali G52 MP1 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Realme 7i में Qualcomm Snapdragon 662 और A21S में Samsung Exynos 8 after 850 मिलता है बात करें RAM की तो Realme 7i में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 4GB 4GB की RAM मिलती है जबकी A21S में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 4GB 6GB 6GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Realme 7i में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 64GB 128GB की storage मिलती है जबकी A21S में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 64GB 64GB 128GB storage मिल जाती है expandable memory की बात करें तो Realme 7i में up to 256GB जबकी A21S में up to 512GB है ओपरेटिंग सिस्टम दोनों फोन में Android V10 Q देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो दोनों फोन में 5000mAh देखने को मिलती है अईए अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो Realme 7i में 2 colors जबकी A21S में 3 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो Realme 7i में 2 variant देखने को मिलते हैं जो की 4GB RAM 64GB storage के साथ 13,525 रूपीस 4GB RAM 128GB storage के साथ 14,999 रूपीस में मिल जाता है वही अगर बात करें A21S की तो उसमें 3 variant देखने को मिलते हैं जो की 4GB RAM 64GB storage के साथ 12,999 रूपीस 6GB RAM 64GB storage के साथ 14,490 रूपीस 6GB RAM 128GB storage के साथ 15,499 रूपीस में मिलते हैं दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो दोनों फोन में 3 फाइदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है में कामरा में Realme 7i आगे है फ्रंट, सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में Realme 7i आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें वीवो वाई 21 है, दुसरा शाओमी पोको M2 प्रो है, तीसरा Realme 7 है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Realme 7 प्रो है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना